हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपको बहुत simple everyday makeup look सिखाने वाली हूँ। बहुत सिंपल सा है, fresh makeup look है, बहुत fresh स्किन लगती है इस मेकअप के बाद। ये मेकअप कहीं भी आप जा रहे हो, आप वर्क पे जा रहे हो, आप स्कूल जा रहे हो, कॉलेज जा रहे हो, I mean university जा रहे हो, स्कूल में तो अलाउड नहीं होता मेकअप, तो this look is perfect for you. So if you want to see how to create this beautiful look then just keep on watching. तो सबसे पहले ये बॉडी शॉप का प्रोडक्ट है, रोज़ glow face mist है ये। बहुत आजकल ये मैं इस टेक्निक से काम कर रही हूँ कि पहले मैं जो हूँ वो ग्लोई फिनिश के लिए ये वाला मिस्ट अप्लाई करती हूँ स्किन पे। फिर जब आप देख सकते हैं स्किन थोड़ी सी सेमी ड्राई हो जाती है तो ये मॉइस्चराइज़र अप्लाई करती हूँ। ये भी बॉडी शॉप का ही है, विटामिन सी जो है वो मॉइस्चराइज़र है। इससे भी बहुत अच्छी प्लम हेल्दी ग्लोई ना स्किन बहुत जाग सी जाती है, स्किन बहुत अच्छा मॉइस्चराइज़र। और आजकल I don't have eye cream तो मैं मॉइस्चराइज़र को ही eye cream as eye cream भी अप्लाई कर लेती हूँ। और इसके अलावा करंट स्किन केयर रूटीन पर भी मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, वो आप जाके देख सकते हैं। बहुत अच्छी हेल्दी ग्लोई स्किन के लिए ना बहुत बेस्ट स्किन केयर रूटीन है। अच्छा, ये IT Cosmetics की सीसी क्रीम है। ज़ाहिर है हम नेचुरल बहुत everyday makeup कर रहे हैं तो सीसी क्रीम इस, इस तब मेकअप के लिए बेस्ट रहती है। हैवी फाउंडेशन से गुरेज किया कीजिए, वो ज़ाहिर है through out the day last भी नहीं करता है और इतनी ज़्यादा नेचुरल लुक नहीं आती है। तो ये नेचुरल लुक है तो हम बीबी क्रीम इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं बीबी क्रीम को पहले फिंगर की मदद से जो है स्प्रेड कर लेती हूँ पूरे फेस पे। तो इस तरीके से ये होता है कि बहुत कम प्रोडक्ट यूज़ होता है। देखिए मैंने बिल्कुल एक ड्रॉप लिया था, उसमें भी मैंने जब फिंगर के थ्रू अप्लाई कर लिया, स्प्रेड कर लिया थ्रू आउट, तो फिर बहुत कम प्रोडक्ट में जो है वो मेरे पूरा फेस कवर हो गया। अच्छा, कंसीलर अगर आपके डार्क सर्कल्स नहीं हैं तो you don't need that. CC cream ही आप अपने आंखों पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं थोड़ी सी ब्राइटनेस लाने के लिए। But I have dark dark circle तो मैं जो हूँ वो ये कंसीलर भी अप्लाई करती हूँ। तो ये है Loreal infallible का concealer था। और अब हम हल्की सी ब्राइटनेस लाने के लिए ना, ताकि अंडर आइज़ आपकी ब्राइट लगे, जागी जागी भी स्किन लगे, सोई भी ना लगे, fresh लगे एवरीडे के लिहाज से। अगर दिन भर का मेकअप है आपके, वो थोड़ी देर के लिए बेकिंग करेंगे और जब तक हम मीन वाइल हम जो है वो अपने आईब्रोज भी बना लेंगे। आईब्रोज के लिए ये पेंसिल है, मुमूसो से है, प्रिसाइज पेंसिल ब्राउ पेंसिल है ये, और इसका शेड है सॉफ्ट ब्राउन। और इसके अलावा इसके बाद जो है वो मैं ब्राउ को सेट करूँगी। यूजुअली मैं पेंसिल अप्लाई नहीं करती हूँ, बहुत कम ऐसा होता है कि मैं everyday makeup में पेंसिल अप्लाई करती हूँ। मैं ये ब्राउ जेल ही है, इसी को मैं जो हूँ वो अच्छी तरीके से अप्लाई करती हूँ ताकि मेरी जो आईब्रोज़ हैं वो नीचे की तरफ गिरे नहीं। और इतने अरसे में हमारी बेकिंग भी जो है वो हो गई है, हमने थोड़ा सा पाउडर को डस्ट ऑफ कर लिया और आप देख रहे होंगे अभी फ़र्क है, मेरी अंडर आइज़ पे ना काफ़ी ब्राइट इफेक्ट आने लगा है। जो सोई सोई बुझी बुझी आंखें लग रही थी ना, वो काफ़ी ब्राइट हो गई हैं। अच्छा, कॉन्टोरिंग कर रही हूँ मैं। अगर आपका फेस इतना you know chubby सा नहीं है तो आपको ज़रूरत नहीं है, मेरा है तो मैं इसलिए कॉन्टोरिंग कर रही हूँ। नोज़ को भी कॉन्टोर कर रही हूँ मैं अपने। Fenty Beauty की ये कॉन्टोर स्टिक थी और इसका शेड है मौका। के लिए I will apply this beautiful and one of my favourite blush. बहुत ही अच्छा क्रीम ब्लश है ये। अच्छा, नेचुरल फिनिश के लिए मैं कॉन्टोरिंग भी मैंने क्रीम कॉन्टोरिंग की है और ब्लश भी मैं क्रीम ब्लश ही अप्लाई कर रही हूँ। तो इससे ये होता है कि बहुत डूई, बहुत ही प्लम्प और बहुत ही you know radiant finish आती है। बहुत मैट फ्लैट और बहुत सख्त सख्त लुक नहीं आती, बहुत सॉफ्टनेस लगती है ना। और क्रीम ब्लश को भी नॉर्मली आप स्पंज से ही अप्लाई किया कीजिए, तो इससे ये होता है कि बहुत डूई और फिनिश बहुत अच्छी आती है, बहुत नेचुरल और बहुत ऐसा लगता है कि विद इन आपके जो स्किन है वो ब्लश से फ्लश कर रही है। अच्छा, पूरा फेस मेकअप कंप्लीट करने के बाद और highlighter लगाने से पहले हम जो है वो फिर से अपना वही फेस मिस्ट को अपने पूरे फेस पे स्प्रे करेंगे। ट्रस्ट मी, इस प्रोसेस से बहुत अच्छी आप बिल्कुल फील करेंगे, बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा मेकअप आपकी स्किन पे और बहुत ज़्यादा डूई, ग्लोई और नेचुरल फिनिश आती है। और ये highlighter जो मैं अप्लाई कर रही हूँ, आपने देखा Luscious Cosmetics की जो किट आती है फेस कॉन्टोर किट, इसका मैंने अप्लाई किया और just look at this glow, कितना खूबसूरत लग रहा है। एक और बहुत अच्छी टिप कि पूरा मेकअप कंप्लीट होने के बाद उसी स्पंज से दोबारा सब कुछ आपस में ब्लेंड कर लें तो बहुत अच्छी वेल ब्लेंडेड लुक आती है, कोई भी हार्श लाइन नहीं लगेगी। अच्छा, आई मेकअप की तरफ चलते हैं। खैर आई मेकअप तो नहीं है, ये आईलाइनर है बेसिकली। स्मज आईलाइनर अप्लाई करेंगे और बहुत ही इसको हम कोई विंग नहीं करेंगे, बिल्कुल नेचुरल, बहुत नेचुरल रखेंगे। ऐसा रखेंगे रखेंगे कि बिल्कुल ऐसा लगे कि आपकी आंखें ही जो हैं वो इतनी डीप और डार्क और ब्यूटीफुल है, ठीक है ना। तो मैंने क्या किया कि मैंने टाइट लाइन किया, बहुत क्लोज टू लैश लाइन मैंने आईलाइनर अप्लाई किया और उसके बाद आप देख सकते हैं कॉन्टोरिंग पैलेट में ही ये ब्राउन जो शेड था ना, इसको लेके मैंने एक पेंसिल ब्रश की मदद से स्मज कर लिया अपना आईलाइनर। तो इससे ये हुआ बेसिकली कि ना बहुत सॉफ्टनेस आ गई। अभी मैं आपको लुक दिखाऊंगी जब करीब से आई मेकअप तो आपको समझ में आएगा कि बहुत सॉफ्टनेस आ गई। अगर आप नॉर्मली आईलाइनर अप्लाई कर लेते ना तो वो सॉफ्टनेस नहीं आ पाती, जो हम सॉफ्ट लुक एवरीडे लुक चाह रहे हैं बहुत सटल सा, वो नहीं हो पाता। तो स्मज करने से ना बहुत सटल लुक आ जाती है। मस्कारा मैं अप्लाई कर रही हूँ, Oriflame का ऑन कलर मस्कारा है ये। मैं आपको आज बहुत अच्छे से इसका डिफरेंस दिखाने वाली हूँ अभी कि इस मस्कारे के सिर्फ एक कोट अभी मैं अप्लाई कर रही हूँ। एक कोट मीन्स एक बार डिप करके मैंने जो है वो एक आई लैशेस अप्लाई किए और आप देखिए डिफरेंस देखिए कि इस आंख में जिसमें मस्कारा लग चुका है उसमें कितना फ़र्क आया। So again if you want to purchase these items then you have to D M me on my Instagram और मैं Oriflame की सेल कंसल्टेंट हूँ। अब जो बारी आती है लिप्स की, तो ये Zay beauty as known as Zay feet from Instagram, इनकी ये जो लिप टिंट है, oh my god, I am in love with these. इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इस टिंट ये टिंट एप्लीकेटर के साथ आता है, so it's so easy to be precise with it. तीन से चार मिनट के लिए इसको मैं अपने लिप्स पे जो है वो अप्लाई करके छोड़ देती हूँ जब तक मैं अपने बालों की हेयर स्टाइलिंग वगैरह करती हूँ। कर्ल्स के लिए आप वीडियो देख सकते हैं, ऊपर आ रही होगी आपके स्क्रीन पर। और तीन से चार मिनट बाद मैं ये कोई भी कॉटन या टिश्यू पेपर लेके इस तरीके से जो है वो जो भी एक्सेस प्रोडक्ट होता है टिन का, क्योंकि ये ये चीज़ मैं टेक्निक इसलिए करती हूँ ताकि जो टिन का जो स्टेन रह जाए, जो टिन का असल मकसद है कि स्टेन लिप लगे आपके तो वो हो जाए, तो इसलिए जो है वो तीन से चार पाँच मिनट तक के लिए इसको छोड़ के बाकी काम कर लेती हूँ। और उसके बाद देख सकते हैं आप बिल्कुल कॉटन को लेके बिल्कुल अच्छी तरीके से जो है वो मैं उसका एक्सेस प्रोडक्ट रिमूव कर देती हूँ और कितनी अच्छा ये नेचुरल लुकिंग आपकी लिप्स लगने लगे, बिल्कुल ऐसा लगता है। और मास्क के साथ वेयर करने के लिए भी बहुत अच्छा है कि मास्क पे ट्रांसफ़र भी नहीं होता तो आपका मेकअप ख़राब भी नहीं होता। तो this is very good for it.
इस तरीके से बहुत ही नेचुरल सा, बहुत ही everyday fresh makeup look जो है वो कंप्लीट होता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा।
और अगर वाकई पसंद आए ये वीडियो तो make sure to like this video and subscribe to my channel if you haven't already, and I will see you in my next one. अल्लाह हाफिज़।